ओम शांति। आज 19 दिसंबर 2020 को हम सबने जो अव्यक्त महावाक्य सुने उसकी रिवाइज डेट है 2 फरवरी 2012। मुरली का सार है, अब स्मृति स्वरूप अनुभव की अथॉरिटी बनो। ज्वालामुखी योग द्वारा सबको लाइट माइट की किरणों का सहयोग दो। बाबा ने कहा कि आज बाप दादा अपने सामने चारों तरफ के अपने छोटे से संसार को देख हर्षित हो रहे हैं, क्योंकि ये संसार है छोटा लेकिन अति प्यारा है, क्योंकि ये संसार की एक एक आत्मा श्रेष्ठ आत्मा है। कोटों में कोई आत्माएं हैं, बाप के वर्षे के अधिकारी आत्माएं हैं। बाप दादा हर बच्चे को देख खुश होते हैं कि एक एक बच्चा राजा बच्चा है। बाप दादा ने हर बच्चे को स्वराज्य अधिकारी, विश्व राज्य अधिकारी बनाया है। इस समय सभी स्वराज्य अधिकारी हैं, अर्थात मन, बुद्धि, संस्कार, कर्म इंद्रियों के राजा हैं। कर्म इंद्रियों के वश नहीं, मन के भी मालिक हैं। तो ऐसे आप हर एक अपने को मन के मालिक, संस्कारों के भी मालिक समझते हो। बाप दादा देखते हैं हर बच्चा स्वराज्य अधिकारी के साथ स्वमान अधिकारी भी है। तो मैं स्वमानधारी आत्मा हूँ, इस स्मृति में बैठो तो देखो कितने स्वमानों के लिस्ट आपके सामने आती है। अनेक स्वमान की माला सामने आ जाती है ना। बाप दादा ने बच्चों के स्वमान की माला हर बच्चे को डाली है। स्वमान सुनते ही आपके सामने भी अपने स्वमान स्मृति में आ गए। याद करो अनादि स्वरूप में आपका स्वमान कितना बड़ा है। चले गए अनादि स्वरूप में। हर एक का स्वमान है। एक तो बाप के साथ साथ है चमकती हुई आत्मा, बाप के साथ विशेष चमकती हुई दिखाई दे रही हैं। जैसे आकाश में यहाँ कोई कोई सितारा विशेष चमकता है, ऐसे बाप के साथ साथ होने के कारण चमकती हुई आत्मा हो। याद आया अपना अनादि स्वरूप।
सेकंड में अपने अनादि स्वरूप में स्थित हो सकते हो। अब एक सेकंड में उस अनादि स्वरूप में एक सेकंड के लिए स्थित हो जाओ। कितना नशा चढ़ता है। आगे बढ़ो, इस सृष्टि चक्र के आदि में आ गए। ये ड्रिल करो। सतयुग आदि में अपना स्वरूप देखो, कितना श्रेष्ठ सुख स्वरूप है, कितना प्राप्ति स्वरूप है। दुख का नाम निशान नहीं। प्रकृति कितनी सुंदर सतोगुणी है। अनुभव करो अपने देवता स्वरूप को। देख रहे हो ना अपना स्वरूप। कोई भी राजा हो, महात्मा हो, नेता हो, ऐसा सर्वप्राप्ति स्वरूप कोई देखा तो एक सेकंड के लिए अपने देवता स्वरूप में स्थित हो जाओ। अपने स्वमान में मज़ा आता है ना। हम सो देवता, ये बाप दादा ड्रिल करा रहे हैं। फिर नीचे आओ, कौन सा युग आ गया? द्वापर में आपका स्वमान पूज्य का है, पूज्य स्वरूप है। अपने पूज्य स्वरूप को देख रहे हो, कितने सभी भावना से कायदे प्रमाण पूजा करते हैं। ऐसे कायदे प्रमाण पूजा और किसी की नहीं होती, चाहे धर्म पिताएं आए, चाहे गुरु बने, नेताएं बने, अभिनेताएं बने, लेकिन ऐसी कायदे प्रमाण पूजा और किसी की नहीं होती। तो अपना स्वमान देखा, अनुभव किया। अब आओ संगम पर। सब चक्र लगा रहे हो ना, पीछे वाले चक्र लगा रहे हैं। हाथ उठाओ, देखो अपना स्वमान, क्योंकि स्वराज्य अधिकारी हो ना। तो संगम पर स्वयं भगवान आपके जीवन में स्वयं मालिक आप बच्चों में पवित्रता की विशेषता भरता है, जो पवित्रता आपके सर्व अविनाशी सुखों की खान है। तो बनाने वाला कौन? स्वयं भगवान। वह अभी भी प्रत्यक्ष प्रमाण आपको पवित्रता की जायदाद बाप से प्राप्त हो गई। चेक करो, पवित्रता सर्व प्राप्तियों का आधार है। पवित्रता से आप सब मास्टर सर्वशक्तिवान बन गए। चेक करो, सर्व शक्तियां प्राप्त हैं। कोई कोई बच्चे कहते हैं बाबा ने सर्व शक्तियां दी हैं, लेकिन कोई कोई समय जिस समय शक्ति की आवश्यकता होती है तो थोड़ा टाइम बाद में आती है। इसका कारण क्या है? वरदान में बाप ने दी है, फिर भी समय पर नहीं आती, उसका कारण क्या है?
अपने मास्टर सर्वशक्तिवान की स्वमान की सीट पर नहीं होते। कोई भी किसका ऑर्डर मानते हैं तो सीट वाले का ही मानते हैं। तो जब भी आप कोई भी शक्ति का ऑर्डर करते हो, पहले देखो स्मृति की सीट पर सेट है, स्वमान की सीट पर सेट है। समय निकालकर स्वमान की माला पहन अनुभव करते चलो। पूरे दिन में ये एक्सरसाइज करो ताकि वो आपके ऑर्डर पर चले। बाप दादा ने देखा अभी अटेंशन रखते हैं, लेकिन नियमित रूप से अपनी दिनचर्या सेट करो। बीच बीच में स्वमान के स्मृति स्वरूप में स्थित हो जाओ। जैसे ट्रैफिक कंट्रोल करते हो, ऐसे स्वमान की स्मृति आदि काल से रिटर्न जर्नी तक की बीच बीच में टाइम फिक्स करो। ये चलते फिरते भी कर सकते हो, क्योंकि मन को सीट पे बिठाना है। बाप दादा ने पहले भी कहा कि योग सब लगाते हैं, अब आवश्यकता किस बात की है? समय प्रमाण ज्वालामुखी योग की आवश्यकता है, जिससे डबल काम होगा। एक तो पुराने संस्कारों का संस्कार होगा और दूसरा अन्य आत्माओं को भी लाइट माइट प्राप्त होगी। अपने पुराने संस्कारों को जो बीच बीच में तीव्र पुरुषार्थ में कमी कर देते हैं, उसके लिए ज्वालामुखी योग की आवश्यकता है। एक स्वयं के लिए, दूसरा ज्वालामुखी योग द्वारा दूसरों को लाइट माइट देने का स्वरूप बनाओ। इन किरणों से उन्हें सहयोग दो। बाप दादा देखते हैं, लक्ष्य अच्छा रखते हैं, हिम्मत भी रखते हैं, लेकिन सारा दिन उस अटेंशन में रहें, जैसे अमृत वेला रहता है वो कम हो जाता है। ये जो कर्म में लगते हो, कर्म योगी बन, कर्म करना, इसमें अंतर हो जाता है। आप सिर्फ योग लगाने वाले नहीं, योगी जीवन वाले हो, तो जीवन तो सदा रहती है। जैसे आप कहते हो मेरा बाबा मेरा बाबा कह के प्यार का अनुभव करते हो, इसमें पास हो। अभी बाप समान भी बन के दिखाओ। बाप समान बनना, प्यार माना क्या, प्यार वाला जो कहे वो करना है। तो बाबा से प्यार है, लेकिन बाप समान बनना ही है, ये दृढ़ लक्ष्य रखो। बाप दादा चाहते हैं हर बच्चा ऐसा खुशनुमा खुश नसीब दिखाई दे, चेहरे से, चलन से, क्योंकि समय प्रमाण ये चेहरा बहुत सेवा करेगा। बाप दादा चाहते हैं अभी से लक्ष्य रखो। ये पचहत्तर वर्ष के कारण सबको उमंग है सेवा करने का, ऐसा उमंग हो चेहरे से सेवा करने का, क्योंकि दिन प्रतिदिन समय नाजुक आना ही है। तो ऐसे समय पे आपका चेहरा आत्माओं को चीयरफुल बनाए।
आज बाबा ने अमृत वेले चक्र लगाया, क्या देखा? बैठते सब रुचि से हैं, लेकिन सबसे बड़ी अथॉरिटी है अनुभव। तो देखा बैठते हैं लेकिन अनुभव की अथॉरिटी, स्मृति में बैठते हैं लेकिन स्मृति स्वरूप का अनुभव हो, अनुभव की अथॉरिटी का आनंद वो थोड़ा समय होता है। सोचते हैं मैं बाबा का दिल तख्त नशीन हूँ, लेकिन स्मृति स्वरूप बनने में, अनुभवी मूर्त बनने में, अनुभव में खो जाएं, ये अनुभव अभी और बढ़ाना है। बाप दादा चाहते हैं कि अभी बच्चे ज्वालामुखी योग के ऊपर अटेंशन दें, जिससे स्वभाव संस्कार में भी परिवर्तन होगा। नेचर जो हम बदलना चाहते हैं वो तभी बदलेगी जब ज्वालामुखी योग होगा। बाबा ने देखा कि मुरलियाँ सुनते हैं, दिनचर्या में अटेंशन भी ज़्यादा देने लगे हैं। अटेंशन बढ़ा है तो टेंशन संस्कारों का कम होता जाएगा। बाप दादा ने पहले भी कहा, जब भी टेंशन आई तो आगे ए लगा दो। चलना तो सबको है ही, ये तो पक्का वायदा है ना, साथ चलेंगे, साथ राज्य करेंगे। तो अभी खुशी खुशी से ये संकल्प करो। अच्छा, चारों ओर के बच्चों को बाप दादा दिल का स्नेह दे रहे हैं। साथ साथ बाबा ने दो मास का कार्य दिया, उसको भी स्मृति दिला रहे हैं। बहुत करके व्यर्थ संकल्प पुरुषार्थ को तीव्र की बजाय साधारण कर देते हैं, इसलिए चारों ओर के बच्चों को बाप दादा याद प्यार के साथ स्मृति दिला रहे हैं कि संगम का समय श्रेष्ठ सुहावना समय है। संगम के समय सब खजाने बाप द्वारा प्राप्त होते हैं। संगम का एक एक सेकंड महान है, इसलिए संगम के समय का मूल्य सदा अपनी बुद्धि में रखो। संगम का एक सेकंड प्राप्ति कितनी कराता है। आपसे कोई पूछे आपको क्या मिला तो क्या जवाब देंगे? अप्राप्त नहीं कोई वस्तु हम ब्राह्मणों के खजाने में, जो पाना था सो पा लिया, अब उसे कार्य में लगाते तीव्र पुरुषार्थी बन समय को समीप लाओ। विशेष अटेंशन देंगे हम सब, ज्वालामुखी योग का अभ्यास करेंगे, स्वराज्य अधिकारी स्वमान अधिकारी बनेंगे। बीच बीच में समय निकालकर अपने पांचों स्वरूपों का सुंदर अभ्यास करेंगे। बाप दादा सभी बच्चों को सदा चीयरफुल देखना चाहते हैं। ओम शांति।